जब बात आई शराबबंदी की कि पूर्ण शराबबंदी करेंगे, अब कांग्रेस के पीसीसी अध्यक्ष मोहन मरकाम के जो बयान हैं, इससे स्पष्ट ये है कि वादा खिलाफी कर रहे हैं, क्योंकि शराब को वो आय का जरिया मानते हैं, शराब को आय का स्रोत मानते हैं, और न केवल सरकारी बल्कि गैर सरकारी भी आय। आज पूरे प्रदेश में शराबबंदी हो जानी चाहिए थी, 3 साल से ऊपर का समय हो गया है, लेकिन जिस प्रकार से उन्होंने बयान दिया कि हमारे संस्कृति में है, रसा है, बसा है, जनता ने आपसे मांग नहीं की थी कि आप शराबबंदी करें। कोई अन्य पार्टी या दल ने आपसे नहीं कहा था कि आप शराबबंदी करें, लेकिन चुनाव जीतने के लिए झूठ बोलना, चुनाव जीतने के लिए प्रलोभन देना, चुनाव जीतने के लिए बल का प्रयोग करना और चुनाव जीतने के लिए जो प्रजातंत्र में नहीं किया जा सकता वो सब कुछ करना कांग्रेस की फितरत में है। लेकिन जब चुनाव जीत जाते हैं तो चुनाव जीतने के बाद में फिर उन्हीं जनता और जो किए गए वादे से किस प्रकार से इनकार किया जाता है, वादा खिलाफी कैसे किया जाता है, जनता को झूठा आश्वासन कैसे करते हैं, ये कांग्रेस के चरित्र में आपको देखने को मिलेगा। और यही उनके पीसीसी अध्यक्ष का बयान है, जिससे लगता है कि शराबबंदी नहीं करेंगे तो नहीं करनी थी तो आपको ये घोषणा नहीं करनी चाहिए, और किए हैं तो जनता के सामने आपको माफ़ी मांगनी चाहिए, वादा खिलाफी के बजाय वादा निभाना चाहिए और पूर्ण शराबबंदी करनी चाहिए। ये आपका घोषणा पत्र है और आज नहीं तो कल आपको करना पड़ेगा।